चुनावा से पहले मुख्यमंदीर शिवराज सिंग चोहान ने पत्रकारू के लिए कुछ घोशनाई की जिसके बाद महेला पत्रकारू ने दखल नियूस के संपादत शेफाली गुपता के नेतरित में मुख्यमंदीर चोहान को अपनी कुछ मांगों से अवगत करवाया जिस पास येम शिवराज सिंग ने सभी मांगों को पूरा करने का आशवाशन दिया मठ्धिप्रदेश की मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चौहान ने मुख्यमंतरी निवास पर पतरकार समागम का आयोजन किया और पतरकारों के हित में कई घोष्णाई कि मुख्यमंतरी ने पत्रकार सुरक्षक कानून जैसे मसलों पर कमेटी बना के से लागू किया जाने का आश्वासन दिया मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान के दावों और वादों के बीच दखल नियूस की संपादक शैसाली गुप्ता के नेतरत में महीला पत्रकारों ने मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान से चर्चा की महीला पत्रकारों की और से शैसाली गुप्ता ने मुख्यमंतरी से कहा की शास की आवास दिये जाने में महीला पत्रकारों का कोटा तई किया जाए विकास प्रधीकर्णों और ग्रह निर्मान मंदल के घर या प्लाट आवंटन में भी महिला पत्रकारों का कोटा फिक्स किया जाए और हाउस लोन में सरकार पत्रकारों को पांच वर्ष तक ब्याज पर अंशदान देती है उसकी आउधी को दस वर्ष किया जाए मुख्यमंतरी शुबरा सिंग चौहान ने इन बातों को ध्यान से सुना और इसे शीग्र पूरा किये जाने का आश्वासन दिया मुख्यमंतरी शुबरा सिंग चौहान ने पत्रकार सुरक्षक कानून बने इसके लिए पत्रकारों की एक समीती बनाने का ऐलन किया ये समीती जो सुझाब देगी उस पर अमल कर कानून बनाया जाएगा वोपाल पत्रकार भवन की जगे पर स्टेट मीडिया सेंटर का निर्माड किया जाएगा बुजर्ग पत्रकारों की शर्धा निधी को दस हजार से बढ़ा कर बीस हजार प्रतीमा किया जाएगा मुकिमंतरी ने कहा आवास रन व्याज अनुदान योजना की राशी 25 लाग से बढ़ा कर 30 लाग रुपे की जाएगी आवास रन व्याज अनुदान योजना की अन्तरया अधिकल रिम की सिमा भी 25 लाग से बाहा के 30 लाग रुपे की जाएगी जेता की चीप मकान बन सके और किसी भी अधिमान वतकार भाई और बेहन थे बेटा हो या बेटी हो उनकी सिक्षा के लिए बेंक से लोग अगर दिया जाता है तो उसके ब्याज पर भी पांच पसेंट ब्याज अनुदान पांच साल का जरा कि सरकार के बारा बेहन दिया जाएगा ताकि बच्चों की बढ़ाई की तरफ हम लोग त्यान बेसके छोटे सहरों और कस्वों के पत्रका साथियों को आवर सकता है कि अवर सकता है क्योंकि आजकर में डिजीटल यूग है इसे भोपाल में डिजीटल टक्नीकिक अपनी सिक्षण में लाए जाएगा रबिंदरनाथ तैग और उनिवर्सिटी भोपाल, only private university in MP to be NIRF ranked for five consecutive years जहां है 600 से ज्यादा company tie-ups for placements, Atal Incubation Center for nurturing startups, Industry Academia collaboration for exposure of real industry world, 20 centers of excellence for research, साथ ही global festival विश्वरंग में शामिल होने का अफसर देता है, रबिंदरनाथ तैग और यूनिवर्सिटी, Unlocking Potential आप देख रहे हैं, डखल न्यूद